दोस्तों स्वागत है आपके अपने चैनल सिविल साइड विजिट में तो काफी दिन के बाद मैं आपके लिए वीडियो ला रहा हूँ लेकिन आज की वीडियो में काफी रिक्यूट्मेंट्स हैं ऐसे हमारी जो जो जौब के अपडेट होते हैं हमारा चैनल जो है सिविल कर सकते हो mostly उस पर में जोब अपडेट लाता हूं लेकिन आज यहां पर लाया हूं जो बच्चे वहां नहीं पहुंचे तो डायरेक्ट पहुंच चके उनको आइडिया लगे कि जोब अपडेट वहां होती है यहां पी नहीं क्योंकि comments mostly रहते है आज L&T में टाटा में इंडोवेट्स में पाइस्ट्रन में हार एक कंपनी में जो प्राइवेट रिकूड में निकल के आ रही है वो आज में बताने वालो फ्रेशर अप्लाई कर सकता है बीटेक वाला डिप requirement क्या होती है L&T में इंजिनियर्स की तो वो देखके फिर हम दीरे-दीरे बाकी recruitment की तरफ चलेंगे तो L&T पे हम क्लिक करते हैं तो हम L&T के जो हमारी website का page है जिसमें पूरा detail होता है क्या क्या requirement है लेकिन हम official notification पे चलते हैं उसके लिए notification पे हम क्लिक करेंगे जैसे हम पहु हो सकते है कोई ज्यादा बड़ी चीज नहीं है तो बीम इंजिनियर मांगा हुआ है है वी civil infrastructure अच्छा नहीं headquarter में requirement है एक से तीन साल के experience मांगा है जो पॉस्ट हुई थी पच्चीस तारीक आपको आनी चाहिए में चीज आपको आनी कह चाहिए हम देखने वाले इस वीडि से रहती है वह आपको जाना पड़ेगा साइट पर बहां हजार्स यह इस्यूस जो है वह आपको करने पड़ेंगे डेली आपको communicate करना पड़ेगा क्लाइंट से आपको satisfied करना है जो भी क्लाइंट रहेगा उसकी प्रोग्रेस प्रोग्रेस रिपोर्ट आपको बनानी है फिर आपको करना क्या है आपको structural integrity और estimate cost जो भी रहेगी labor और material की वह आपको analyze करनी है फिर आपको coordinate करना है architect, engineer, contractor, subcontractor सबके साथ कि जो project है time पर complete हो और within budget हो फिर आपको करना है estimate करना है material cost जो भी drawing provide की होगी client हो यहां architect ने फिर आपको जो भी code violations होंगे यहां आपको structure problems होगी वो आपको analyze करनी है आपको specification के हिसाब से आपको material और equipment site के लिए चाहिए project के लिए वो आपको analyze करनी है यह beam engineer की responsibility है और beam software के help से easily सब कुछ हो जाता है बैठे बैठे within और में तो यह आपको beam engineer के लिए apply कर सकते हो जिनके पास experience है फिर हम चलते है टाटा म में आपके लिए recruitment कर रही है पूरी simple form में यहां मेंने लिखा होई है लेकिन हम चलते है apply page पे बहाँ पे हम देखेंगे notification और apply भी कर सकते हैं तो इसको apply करने के लिए सबसे पहले आपको position name है आपकी DTO diploma training की job रहेगी civil में location यमशेदपूर रहने वाली है age 18-22 साल qualification diploma experience 0 और responsibility designer training training जाने वाले हो कोई नहीं सीखो के आगे बढ़ोगे इसके लिए apply करने के लिए आपको apply क्लिक करोगे यहां आप apply हो नहीं हम employ आप apply नहीं हो तो आपको यहां basic detail बननी पड़ती है और एक अपना अच्छा सा CV बनाना है क्योंकि सबसे पहले CV आपका वहां पहुंचेगा उ वह आ रही है इंडोवेंस में फ्रेश वाकिन इंटर्व्यू रहेगा यह प्राइवर्ट जॉब्स आज आपके लिए लेकर आए हूं घुर्मेंट जॉब्स अभी लाऊंगा अगर आप कमेंट करेंगे बाकि हमारे यो दूसरा यूट्यूब चैनल है जिसमें जॉब अप इंजिनियर्स के लिए और यह रहेगा आपका चार नमंबर और पांच नमंबर को मॉर्निंग में नाइन थर्टी एम से आगे आप जा सकते हो ट्रेनी डिजाइन इंजिनियर बीटेक सिविल अगर आपकी है तो आप अप्लाई कर सकते हो एक्स्पिरियंस फ्रेशन मांगा ह लेकिन इसमें सॉफ्टियर उनमर मंगा आपको रिवीट आना चाहिए मप इंजिनियर की रिक्वाइरमेंट है बी मेकनिकल सीविल एप्लाई कर सकते है जिरो से आउठ बन्त का एक्स्पिरिंस है रिवीट एमीप आपको आना चाहिए आर्कीटक्ट च्रेणी आर्क्लिटक भी आर्किटेक मांगी हुई है जिरो आर्साल आटोकाड और रिविट आपको आना चाहिए तो इसको जुरूर एपलाई करिए इंडो वेंस प्राइवेट लिम्टिड यह यहाँ पे जाके आपको इंट्रव्यू देना पड़ेगा पूने महराष्टरा में और मैप लिंक भी है डिस्क्रिप्शन में रहेगा लिंक के सब चीज का आप एपलाई कर सकते हो और कैंडिड ऐसा होना चाहिए जो एक दिसम्बर तक जोइन कर सके क्योंकि इनको जल्दी जल्दी चाहिए आपका ट्रेनिंग पिरेड जो रहेगा तीन से पांच बहुत अच्छी कंपरी है जो आपको सब कुछ मेंशन कर रही है नोटिफेशन में मेंशन नहीं करते हैं सब चीजे तो कैंडिडेट पूने ओफिस में ट्रेनिंग पिरेड के दोरान काम करेगा और उसके लिए वर्क फ्रॉम भी हो सकता है कंडिडेट शुड भी साइन इंप्लॉयर्मेंट बोर्ड आफ अठारा मंत अठारा मंत का बोर्ड आपको साइन करना पड़ेगा वहां रहने के लिए मतलब कंपणी छोड नहीं सकते ठीक है लेट्स ग्रो टूगेधर बहुत अच्छी चीज़ है तो आपके पास मोका है इसमें भी अप्लाई करने का वह भी डिस्कॉप्शन में लिंक रहेगा हम L&T में हो आए इंडोबेंस में टाटा में अभी नेक्स्ट कंपणी में चलते हैं वहां क्या रिकॉर्मेंट है सिविल इंजिनियर्स की वह देख लेते हैं तो उसके लिए हम करते हैं अब पोसिक ट्रोन में जो जो जॉब निकल के आ रही है उसकी देख लेते हैं उसमें अगर आप दिल्ली किया हो तो आपको प्रेफरेंस मिलेगी जरूर मिलेगी बाई तो इसमें आपका CGPA आपका 6.5 से कमनी होना चाहिए हाई स्कूल से डिग्री तक और इसमें आपको नौलेज होना चाहिए अडवांस ऑटोकैट प्रोग्राम जो आपको ऑटोकैट का नौल चाहिए चाहिए अपको मैनेजमेंट स्किल्ल आनी चाहिए यह सब चीज़ें होने चाहिए इसे सापगा होना चाहिए आपको मेनेजमेंट किल करसे हो ओनी डिस्कुप्शन में लिंक रहेगाँ नेग्स्ट चोब चलते हैंeli है और यह हमारी है डर इंजिनिर रिकूटमेंट तो यह शायर पूरानी हो चुकी है देख लेते हैं एक बार तो इसमें फ्रेशर अप्लाई कर से थे सुरी इसकी लास्ट डेट निकल चुकी है 25 अक्तूबर इसकी लास्ट डेट थी तो यह निकल चुकी है लेकिन बाकी जॉब की तरफ वह जो यह रिकूटमेंट है यहां एप्लाई जुरूर कर लेजिएगा वीडियो कल शूट कर रहा हूँ आज और जॉब से यहां अपडेट हो चुकी होंगी आप वेबसाइट पर जा सकते हैं दूसरा जॉब अपडेट का वहां जुरूर सब्सक्राइब करके रखिए वहां जॉ सब कुछ आने वाल है तो जल्दी जाके अप्लाई करो थैंक यू